वेल्कम पूर्मान्स टॉर्णर आज हम बनाएंगे चात्रे के मोदुक यह दिखिए इनका टेस्ट भी अलग होगा और कलर तो अलग आप देखी रहे हैं बहुत ही टेस्टी आज की रस्टी होने वाली है मोदुक बनाने के लिए हमें चाहिए होगे बिस्कित है कोई भी कमपनी के विस्कित लिए सकते हैं कोई नहीं है अब हमें छूरा प्ना जाना ते है हैं इसे ली ग्राइंडर में आप ऐंको दालका चूरा प्याद करेंगे इसे अब इनने ग्राइट कर लेले झालैंगे बिस्कुट का चूरा हमने का लिया है ते देखिए और हमने यहां पे लिया है नारियल का चूरा तो जितना हमारा बिस्कुट का चूरा है उतना ही नारियल का चूरा है अब इसे मिक्स कर देंगे दोनों को और जो हम तीन तरह के मोदक बनाने जा रहे है ना इसी मिक्स्चर से पोरा हम बड़े बसकर में का लिया है अब इसमें यहां पें लिया है 300 frame 400 ग्राय सके चूरा यह लेल है इसमें बड़े का ओर नरिय लृ का चुरा और एक में अंब बसक भले में 3 चॉकलेट बाले बनाएंगे ओदक तो इसके लिए हम लेंगे कोको पॉडर यह हमें सिंपल चमज जो हम घर में यूज करते हैं यह वाले दो चमज डाले हैं इसमें काफी होगे अब हम इसमें डालेंगे मिल्क मेल अच्छे से इसे गूल लेना है चॉकलेट मोदक का हमारा मिस्चर त्यार है अब हम ऐसे मोल्ड आते हैं मार्केट में तो आप कोई भी लेने अब बनाएंगे प्यारी प्यारी मोल्ड तो ऐसे मोल्ड में थोड़ा सा इसे घीर गा लेना है ता जो आप मोल्ड जल्दी से बाहर आ जाए अब थोड़ा सा ऐसे मिक्चर देना है अपको इसे बंद करना है पहले नहीं बंद करके अच्छे से फोड़ा सा आसे एकना थोड़ा से का लें नंबासा और फिर डालेंगे का हमकर करने की लिए हम नहीं लिए इसरोड़ेश बसक्राइब डाले से दोड़ेशक। थोड़ी थोड़ी से नकालेते हैं जितनी आपको जरूरत है और फोड़ा सा यहां पे पोड़ लिया है, इसमें थोड़ा से इसको मिक्स करके न, तिर टियार करते हैं अच्छे सी मोल्ड में ये मिक्चर बारने के बाद उंगली से ऐसी घडदा कर लेता है तक वाल साथी के था जो ड़यना है प्लदें मैं तक जी तो आज पार है तो फीलिंग प्लागई खूश ओछ जाने वाले है जालना है ऐसे यह दिखिए ऐसे बन गया है न कितना अच्छा बना है टाइप वन जो हमने चॉकलेट मोदिक बनाए है वह बनकर प्यार हो गया है अभी दो प्रकार के मोदिक हमारे बाकी है अब दूसरी तरह के जो मोदिक हम बनाएंगे उसके लिए हमने ये पहले जो चूरा हमने मिक्स करके रखा है ना बिस्किट वाला और नारियल वाला ये ले लिया है उतना ही 300 ग्राम है ये भी अब इसे हम थोड़ा इसमें कलर लाएंगे उसके लिए हम थोड़ा ना फूर कलर कहाँ हां को जाएंगे तो इसमें डालेंगे के फूड कलर और चाहँ हमारा मल्क में ये बिल्कमेट ये जाते हैं अर्म पन उतना है की ठोड़ा गूंदने हो जाएंगे आज़ा भी जाते चा और आप दूसरी टाइप के मोदक बनाने के लिए भी हमने ये मिक्स्चर तेखिए त्यार कर लिया है बहुत अच्छे से त्यार हो गया है ज्यादा सक्त भी नहीं है और ज्यादा दर्म भी नहीं ऐसा ही चाहिए बिल्कुल अब इन मोदक की जो फिलिंग करनी है वो हम करेंगे बदाम, पिस्ता और काचुकी और पहले इनकी छोटी-छोटी कतरन कर लेते हैं ऐसे फिर इनकी फिली करेंगे आम अच्छे से तो आएगा ना पूरा टेस्ट मिठ्याई का बहुत ही पसांद आएगी आपको मिठ्याई चलिए दूसरी टैक के भी बना लेते हैं पहले इसे ले लेना थोड़ा सा मिठ्याई और इसे अंदर की तरफ अच्छे से लेके जाने है ऐसे दबाने अच्छे से थोड़ा सैसिंग गुली से खड़ा करके इसमें बरेंगे हम अपने ये बदाम, पिस्ता और काचुकी अच अच्छे से थोड़ा सा मिस्चर और लेके इसको ऐसे बंद कर देना है अच्छे से तो लेजिए ये भी त्यार हो गया है दूसरी टाइप कम गुली देखिए कितना अच्छा बना है ऐसे ही सारे मोदिक हम त्यार कर लेंगे हमें चाहिए चुकंदर इसका हमें जूस चाहिए तो चलिए पहले जूस निकाल लेते हैं अब चुकंदर का जूस इसमें मिला लेना है अच्छे से और फिर डालेंगे हमारा प्यारासा मिल्क में इसे डालने से इसमें मीठा भी बन आ जाता है और खोई की कसर भी पूरी हो जाती है अचलिए इसके भी बना देते हैं मोदिक कितना बढ़िया कलर आया है पिंक सा कलर आया है और इसको भी अच्छे से दबाएंगे और हाथ से थोड़ा ऐसे खड़ा कर लेने के पाल इसमें डालेंगे वा अच्छे से भरकर इसे उपर से बंद कर देए इसे तो देखिए यह भी बन गया है इसका कलर देखिए कितना सुंदर कलर आया है खाने में भी टेस्टी और देखने में भी सुंदर चौथी टाइप के मोदक बनाने के लिए हमने लिया है जहां भी थोड़ा सा एक चम्मच देशी घी और यह आटे के मोदक होंगे तो इसमें थोड़ा सा हम आटा डालेंगे यह लगबग जब तक इसमें खुश्बून आने लगे तब तक इसमें थोड़ा सा भूनेंगे दिखिए आटा हमारा अच्छे से भून चुका है इसका चलब ही चेन होगा है अब हम इसमें मिला देंगे शोगर पीसी हुई चीनी है यह मैंने ग्राइंडर में पीस लीथी अब इसे अच कर देंगे और गयस को कर देंगे बनां अब फुमने ओए अठे में थोड़ा सा यह को को सॉच्छ को पाउडर सांप एक Move Listening लेंगे इसमें तोड़ि सी लेचि मिं डालें गी इरचिवा पाउडर चीनी हैं दोपाउड देंदर ती दिखिकर लेना है मिलक्ष मिक्स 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 अब इसमें डालेंगे हमारा मिर्क मेर्च आ लिए बनाते हैं इसका नाका देखि यह वी त्यार हो गया है आटे वाल अब इससे बनाएंगे मोट ऐसे थोड़े सह मैं इसमें एक अलग चीज करेंगे यह पिस्ता है हमारे पास, पिस्ते की कत्रन है, वो इस मोल्ड में हम लगाएंगे ऐसे करके, अंदर इसके तो बहुत अच्छे दिखाई देंगे जब बढ़ेंगा न, कहीं भी लग जाएं ठीक है, मोद बहुत अच्छा लगेगा इसमें, यह देखिए, ऐसे करके अच्छे स भर लेना है, इसे, अच्छे से, बोला, देखिए, इसमें भी हमने, थोड़ा सा खड़ा कर लिया है, इसमें भी यह द्राइ फूट्स, जो हैं भरेंगे, इसकी फिलिंग करेंगे, बढ़, पिस्ता और काजु की, अच्छे से, बारकर इसे, उपर से बंद कर देंगे, तो चलिए देखते हैं कैसा बना है, यह देखिए, इतना अच्छा बना है, और हमने जो कतरन डाली थी न? पिस्ते की, यह देखिए, कितनी अच्छी लातार आई है, यह देखिए, ऐसे बहुत संदर लगेगा, यह देखिए, और भी बनाते हैं यह आसे ही, वाव, कतरन देख इस्ते की, यह दिखिए इतना चवन है, तो चलिए हमारे चार टाइप के मोदग बन कर त्यार हो गए है, जिनका पेलर भी अलागे है और टेस्ट भी अलागे है, तो चलिए अब हम इसकी पहली कर लेती है, प्लेटी, जो बड़े मोदग है, उन्हें निकालकर प्लेट मिस जाती है, ऐसे, वाउ, देखिए यह बहुत ही अच्छे बने हैं, बहुत ही प्यार में तोड़के आपको दिखाती हूँ, देखिए इसकी फिलिंग, ड्राइ फ्रूट इसमें बरे हु तो कैसे लगी आपको मोदग की रस्ती, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को प्रीज सब्स्क्रेब जरूर कर लें और बेल आइपोन प्रेस जरूर कर लें ता जो आपको मेरे हर वीडियो का नोटिक पिशन मिल सकी, थैंक्यू पर वाच कर दो आपके भीडियो ओड्स्थक पिई